vertical projection, इस टॉपिक से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं और इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें गलतियाँ, सिली मिस्टेक्स होने का बहुत चांस होता है। तो देखो vertical projection क्या होता है। मान लो मैं यहाँ पे किसी हाइट पे हूँ, कोई टावर हो सकता है यहाँ पर इस तरीके से, और ये हमारी ज़मीन है। यहाँ से हमने किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ इस तरीके से फेंक दिया है, स्पीड दे दी है यू। इसका जो मोशन होने वाला है, इसका मोशन होगा यहाँ से ये ऑब्जेक्ट ऐसे जाएगी, किसी हाइट तक जाएगी और फिर यहाँ पर इस तरीके से नीचे आएगी। कुछ चीज़ें जो हम पहले से जानते हैं, जैसे सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे स्पीड की वैल्यू सेम होती है, तो यहाँ पर भी हमारे पास स्पीड इस जगह पे सेम होगी, लेकिन होगी नीचे की तरफ, नीचे की तरफ यू इस तरीके से होगी। यहाँ पर पहुँचने पे हमारे पास स्पीड you से कम हो गई है ज़्यादा, तो यहाँ से ज़ीरो हो जाएगी, यहाँ पर स्पीड, यहाँ पर हो जाएगी स्पीड की वैल्यू ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगी हमारे पास फाइनली, उसको मैं बोल देता हूँ दिस इज़ वी, और ये वैल्यू मैग्नीट्यूड में इससे ज़्यादा आने वाली है। ऑलराइट, और एक चीज़ हमें दिया जाएगा कि भाई ये वाली जो हाइट है, ये हाइट है हमारे पास एच, ऐसा हमें बोला जाएगा। तब इसमें सॉल्व किस तरीके से करना है, हमसे पूछा जाएगा यहाँ से आने में टोटल टाइम कितना लगा है, सबसे इसी तो वही चीज़ पूछी जा सकती है। इसको सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बहुत तो नहीं, दो ही तरीके प्राइमरीली मैं बता दूँ आपको। हमारे पास हम एक्सेस बना लेते हैं, मान लो ऊपर की तरफ पॉजिटिव एक्स है, है ना, नीचे की तरफ हमारे पास नेगेटिव डायरेक्शन है। किस तरीके से सॉल्व करोगे, तो यहाँ पर आप देखोगे कि डिस्प्लेसमेंट का साइन क्या है, पॉजिटिव है या नेगेटिव। यहाँ से ऊपर गए लेकिन डिस्प्लेसमेंट फाइनली हमारा नीचे है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, displacement is equal to negative. अब आप एक में इक्वेशन लगा सकते हो यहाँ पर, कौन सी है, S is equal to U T plus half A T square. यहाँ पर साइन के साथ सारी वैल्यू डाल देना। डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ हुआ है, नेगेटिव होगा, है ना। इनिशियली स्पीड हमें दी गई थी, एक्सेलरेशन हमें पता है माइनस जी के बराबर होगा, है ना। उससे आपको यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगी और आप टाइम ऑफ फ्लाइट डायरेक्टली पता कर सकते हो। तो पहला तरीका तो ये हो गया टाइम ऑफ फ्लाइट पता करने का, लेकिन इसमें क्वाड्रेटिक वगैरह आ जाती है, सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो इसी को सॉल्व करने का और एक तरीका हो सकता है। देखो हमारे पास एक इक्वेशन होती है v is equal to U plus A T. यहाँ पर टाइम भी आ रहा है और यहाँ पर हमारे पास u भी है, और ये लीनियर इक्वेशन क्वाड्रेटिक नहीं है, इसे सॉल्व करना आसान है। सीधे सीधे मेरे पास टाइम की वैल्यू आ जाती है, time is equal to v minus U upon G. Okay, तो अब इसमें हमारे पास v की वैल्यू यहाँ पर मेरे पास है ही नहीं, तो इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? तो देखो पहले हमें v पता करना पड़ेगा। अब v कैसे पता करें? देखो यहाँ पर हमारे पास u है, v है और उन दोनों के बीच में कुछ हाइट h है। हम जो इक्वेशन लगाएंगे वो जाएगी v square is equal to U square plus two A S.
एक्सेलरेशन नीचे की तरफ, डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ, तो ये दोनों ही नेगेटिव हैं लेकिन मल्टीप्लाई होकर के पॉजिटिव हो जाने वाले हैं। तो यहाँ से हमारे पास v की वैल्यू आ जाएगी under root of U square plus two G H. ये हो जाएगी हमारा स्टेप नंबर वन। अब इसी v की जो भी न्यूमेरिक वैल्यू आ जाएगी आपको, उसको आप इस फॉर्मूले में डाल दो। साइन का ध्यान रखिएगा हम यहाँ पर, है ना। तो ये अगर ये नीचे की तरफ v था तो ये बेसिकली नेगेटिव डायरेक्शन में, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, इसी को मैं इधर डाल देता हूँ और ये बन जाता है मेरे पास minus v is equal to U minus G T. यहाँ से मेरे पास टाइम की वैल्यू आ जाती है v plus U divided by G. ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया। अच्छा, ये फॉर्मूला कब का है? जब हमने इसको ऊपर फेंका तो नीचे आने में कितना टाइम लगा। तो यहाँ से this is upward motion, thrown upward, है ना। इसको मैं बोल देता हूँ टी वन, ये है केस नंबर वन जब ऊपर की तरफ फेंका है। दूसरा केस मैं यहाँ से बना देता हूँ केस नंबर टू, जब मैंने इसको नीचे की तरफ फेंका है बाई सेम स्पीड यू। अब देखो अब क्या होगा, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें बदल जाएंगी। देखो हमारे पास ये जो इक्वेशन थी v square is equal to U square plus two A S, इसमें यू का साइन चेंज किया मैंने बस, लेकिन यू का तो स्क्वायर हो रखा था तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, है ना। हमारे पास फाइनली जो स्पीड आने वाली है वो तो इतनी ही आएगी, लेकिन यहाँ पर साइन चेंज हो जाएंगे। अब की बार सेकंड केस में, सेकंड केस डाउनवर्ड थ्रो, इसको भी लिख देते हैं first case upward throw. Okay, तो जब मैं डाउनवर्ड फेंक रहा हूँ तो भी वेलोसिटी यहाँ पर उतनी होगी, ऊपर फेंको नीचे फेंको, अभी प्रोजेक्टाइल में हम देखेंगे इधर फेंको कहीं भी फेंको, हमारे पास energy level actually M G H का डिफरेंस आया तो उसके हिसाब से हमारे पास वेलोसिटी हमेशा यहाँ पर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड इसी तरीके से आप देख सकते हो। तो अब डाउनवर्ड फेंका है तो यहाँ पर इस इक्वेशन में मेरे पास साइन चेंज हो जाएंगे। देखो फाइनली वेलोसिटी नेगेटिव है, इनिशियली फेंका था वो भी नेगेटिव है, एक्सेलरेशन भी नेगेटिव है, माइनस की तरफ नीचे। अब की बार हमारे पास जो इक्वेशन आती है वो minus v is equal to minus U minus G T. यहाँ से हमारे पास टाइम की वैल्यू आ जाती है t is equal to v minus U upon G. क्योंकि ये सेकंड केस है मैं इसे बोल देता हूँ दिस इज टी टू, और ये हमारे पास दूसरा रिलेशन आ गया। अब इन वैल्यूज़ को देख करके ना कुछ चीज़ें हमें चमक जाएंगी। जैसे अगर मैं T one minus T two कर दूँ, माइनस क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मुझे v को एलिमिनेट करना है, इनिशियल स्पीड तो हमें पता है। अगर मैं कर दूँ T one minus T two, T one minus T two, उसकी वैल्यू जो आती है वो आ जाती है, देखो यहाँ पर T one minus T two कर दोगे तो वो आ जाता है टू यू अपॉन जी।
क्या आपको पता है ये वैल्यू क्या है? टू यू अपॉन जी क्या था, अभी हम देख चुके हैं। अगर मैं you time से किसी ची-, अ, you speed से फेंकता हूँ तो ऊपर जाकर के उसी लेवल तक का जो मोशन होता है उसमें जो समय लगता है वो होता था टू you by जी। तो टी वन था भी हमारा यहाँ से यहाँ तक का, टी टू था हमारा यहाँ से यहाँ तक का, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें यही वैल्यू आनी भी चाहिए थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट हो जाता है, ये हमें पता होना चाहिए। लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट होता है अगर मैं टी वन और टी टू को मल्टीप्लाई कर दूँ, टी वन और टी टू को मल्टीप्लाई कर दूँ, इन दोनों को चलो मल्टीप्लाई करो, क्या आ जाता है, टी वन और टी टू को मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा v plus u multiplied by v minus u upon g square which is equal to v square minus u square upon g square. V square की वैल्यू कितनी है, u square plus two a s, तो u square plus two S minus u square, तो इसकी वैल्यू आ जाने वाली है यहाँ से, अ, two a two g h upon g square. एक जी से जी स्क्वायर इस तरीके से कट जाएगा, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी टू एच अपॉन जी। अब बताओ ये वैल्यू क्या चीज़ है। कल हमने पढ़ा था कि अगर मैं इस बॉल को यहाँ से छोड़ देता, फ्री फॉल, you की वैल्यू ज़ीरो है, तो वो यहाँ से यहाँ तक गिरती, उसको कुछ समय लगता और उस टाइम टी की वैल्यू क्या होती थी, under root two h divided by g. इसी का तो स्क्वायर है ये टू एच अपॉन जी। इसको अगर मैं बोल दूँ यहाँ से अगर मैं फ्री फॉल कराता हूँ, है ना, u equal to zero कर दूँ, यहाँ से नीचे आने में अगर इसको टाइम लगता है T naught, this is T naught का स्क्वायर। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट हो जाता है, आपको ये कुछ वैल्यू याद होनी चाहिए, इसको फील करने की कोशिश करते हैं। तीन केस, मैंने यहाँ से इसको फेंका ऊपर की तरफ तो उसने ज़्यादा समय लगाया, सेम स्पीड से नीचे फेंका तो उसने कम समय लगाया, और दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वो यहाँ से नीचे गिरने वाला जो टाइम था उसके स्क्वायर के बराबर आ जाती है। यानी आप बोल सकते हो ज्योमेट्रिक रेशियो में आ सकता है, या फिर ये इसका ज्योमेट्रिक मीन है, इस तरीके से आप बोल सकते हो। तो इस पर बेस्ड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है कुछ, उसको सॉल्व करते हैं, लेकिन उससे पहले notes ले लो। From the top of a tower a stone is thrown up which reaches the ground in time T one. तो हमारे पास एक टावर है, यहाँ पर इस तरीके से टावर बना लो और यहाँ से ऊपर की तरफ जब फेंका है तो वो टाइम टी वन में इस तरीके से नीचे आता है। This is T one. Alright, a second stone is thrown down with the same speed, reaches the ground in time T two. देख गया मुझे यहाँ पे क्या होने वाला है, this is T two. A third stone is released from the rest from the same location which reaches the ground in time T three. यहाँ से अगर मैं इसको छोड़ देता तो जो फ्री फॉल होता वो टाइम होता टी थ्री। हमें क्या पता है, टी थ्री का square is equal to T one T two, है ना।
तो देन तो हमें ये रिलेशन कुछ दिया है। अब देखो यार स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ गया, तो T three is equal to under root T one T two, इस तरीके से। तो option number D is the correct answer. मैं आपको ये बताना चाहता हूँ ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जो भी थ्योरी देख रहे हैं सारे के सारे कॉन्सेप्ट, सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हम इस कोर्स में कंप्लीटली कवर करने वाले हैं। आप बस मेरे साथ इस वीडियो को कंप्लीटली पूरा देखना, राइट। अब एक बहुत ही अच्छा सा न्यूमेरिकल देख लेते हैं। A balloon is going upward with velocity 12 meter per second. It releases a packet when it is at a height of 65 meter from the ground. तो ये हमारा जो सुंदर सा बलून है, इसकी जो हाइट है वो ग्राउंड से है, पहली बात तो 65 मीटर, ओके ठीक है। इस लेवल पर उसने एक पैकेट को छोड़ दिया। अच्छा, बलून की ऊपर की तरफ हमें स्पीड दी हुई थी, ये जा रहा है 12 मीटर पर सेकेंड से, और ये एक यूनिफॉर्म स्पीड है, बलून एक्सेलरेट वगैरह नहीं कर रहा, उस पर ग्रेविटी काम कर रही है क्या? हो सकता है ग्रेविटी, एयर ड्रैग और बॉयंसी मिल करके उसको कांस्टेंट वेलोसिटी दे रहे हैं, उसमें मत जाओ। How much time the packet will take to reach the ground if g is equal to इतना। तो देखो यहाँ से जब मैंने उसको छोड़ दिया है इस तरीके से, इसमें क्वेश्चन में समझना, जब मैंने इसको छोड़ा है, जब तक मैं उसको पकड़ के बैठा था, तो अगर बलून ऊपर जा रहा है ट्वेल्व मीटर पर सेकंड से, तो मेरे हाथ में जो ऑब्जेक्ट है वो भी ट्वेल्व मीटर पर सेकंड से ऊपर जा रही होगी। और फिर मैंने बस उसे छोड़ दिया, तो इफेक्टिवली यहाँ पे समझना क्या है कि उसकी भी इनिशियल स्पीड ऊपर की तरफ है, कितनी है, ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड, ठीक। अब हमारा ये सिंपल सा केस बन चुका, हमें पूछा है कि यहाँ से नीचे आने में इसको कितना टाइम लगेगा, तो बहुत ही आसान हो गया ये, है ना। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर वेलोसिटी पता करना चाहूँगा कि नीचे गिरने के बाद उसकी वेलोसिटी यहाँ पर कितनी आ रही थी। तो देखो v square is equal to U square plus two A S आपको लगाना है। आप वेलोसिटी निकालो, आपके पास इनिशियली स्पीड थी इस तरफ, उसके बाद आपको फॉर्मूला लगाना है v is equal to U plus A T. ये दूसरे फॉर्मूले से आपको सीधे सीधे टाइम की वैल्यू आ जाएगी। तो वीडियो को पॉज करो, साइन कन्वेंशन का ध्यान रखते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करते हैं, वी स्क्वायर की वैल्यू आती है यू स्क्वायर, देखो इनिशियली ट्वेल्व था, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है one forty four plus two A S, sign का ध्यान रखेंगे, ग्रेविटी नीचे की तरफ है, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे की तरफ है, दोनों नेगेटिव हो गए मिल करके, लेकिन पॉजिटिव हो जाएंगे। और मैं यहाँ पे आपकी सुविधा के लिए लिख दूंगा minus ten multiplied by minus sixty five, तो इससे वैल्यू कितनी आती है one forty four plus sixty five into two होता है one thirty, one three zero zero, which is equal to one four four four. अब ये जो वैल्यू है वो वी स्क्वायर की वैल्यू है ना, वी स्क्वायर की वैल्यू, इसके वी की जो वैल्यू आ जाती है वो इसका अंडर रूट होता है, वन फोर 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 का अंडर रूट जो है वो होता है थर्टी एट। कहाँ से आया, थोड़ा टाइम लगा करके आप ये चीज़ खुद से करना, मैं नहीं <laughs> बताऊंगा ये कैसे है, बट हाँ निकाल सकते हो आप इसको। ऑल राइट, वी की वैल्यू आ गई, हमें टाइम कितना लगने वाला है, देखो थर्टी एट। अब यहाँ पर इस इक्वेशन को ध्यान से देखना, वेलोसिटी नीचे की तरफ है ना, तो इसको आप लिखोगे minus thirty eight is equal to initially यहाँ पर थी ऊपर की तरफ, जिसको मैं लिखूंगा प्लस ट्वेल्व प्लस ग्रेविटी नीचे की तरफ है तो उसको मैं एक्चुअली माइनस टेन लिखूंगा, माइनस टेन टी। यहाँ से हमारे पास वैल्यू हो जाती है twelve plus thirty eight divided by ten is equal to time t, which is equal to fifty divided by ten, which is equal to five second. Option number A हमारा करेक्ट आंसर हो गया। अब इसी क्वेश्चन को और मॉडिफाई कर सकते थे, ऐसे बोल देते कि यार यहाँ से जब वो नीचे गिरेगा, यहाँ पर से एक इस तरीके से कार आ रही थी, वो कार के ऊपर टकराता है, तो बताओ कार कितनी दूर होनी चाहिए थी। अब उसको और कॉम्प्लिकेट करने के लिए बोल देते कार यूनिफॉर्म वेलोसिटी से आ रही थी या एक्सेलरेटेड मोशन कर रही थी, तो इस तरीके से कितने भी क्वेश्चन घुमाए जा सकते हैं। अच्छा, अगर आपको ये मेथड नहीं यूज़ करना है तो क्या करोगे, हमारे पास सीधे सीधे एक और इक्वेशन है, S is equal to U T plus half A T square. इस इक्वेशन से भी सेम क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते देखते हैं कितना टाइम लग रहा है भाई, एक्चुअली कोई फ़ायदा है क्या इस तरीके से सॉल्व करने में, देख लेते हैं। डिस्प्लेसमेंट कितना है, देखो साइन कन्वेंशन के साथ वैल्यूज रखेंगे। डिस्प्लेसमेंट है नीचे की तरफ तो वो नेगेटिव है, है ना, minus sixty five is equal to initial speed U, वो ऊपर की तरफ है, उसको हम पॉजिटिव लेंगे, तो twelve T plus half acceleration की वैल्यू नीचे की तरफ होती है, माइनस टेन होता है, तो minus ten times T square. तो हमारे पास सीधे सीधे क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाती है। यहाँ पर इसको देखो टू से कट जाएगा, फाइव हो जाएगा, और इस तरफ आ जाता है five T square minus twelve T minus sixty five is equal to zero. Time की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी T is equal to minus B, यहाँ पर ये वाली चीज़ माइनस होती है, माइनस ऑलरेडी लगाया तो वो हो जाएगा सिर्फ twelve plus minus under root of B square minus four A C. B square क्या है, इसका स्क्वायर माइनस फोर ए सी, तो वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व का square one forty four plus four into sixty five into five, basically वो फिर से आ जाने वाला है four into five into sixty five, ये वैल्यू फिर से हो जाएगी thirteen hundred plus one four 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 divided by two A, two A यानी कि टेन, ए ये था टू ए टेन, इसकी वैल्यू क्या आ जाती है T is equal to twelve plus minus thirty eight divided by ten. यहाँ से अब हमें टाइम की दो वैल्यू मिल रही है, दोनों का मतलब समझेंगे, और इसीलिए इस मेथड से भी हम सॉल्व कर रहे थे कि ज़रूरत क्या है इस तरीके से समझने की। यहाँ पर अगर मैं प्लस का यूज़ करता हूँ तो टाइम की मेरे पास वैल्यू आ जाती है फाइव सेकेंड। अगर मैं यहाँ पर माइनस यूज़ कर लूँ, ट्वेल्व माइनस थर्टी एट करोगे तो वो आ जाता है ट्वेंटी सिक्स बाई टेन यानी कि minus two point six second. भाई हमारा आंसर तो ये आ चुका है। माइनस टू पॉइंट सिक्स का मतलब क्या हुआ, देखो।
अगर मैं यहाँ से इसको मोशन को देखूँ तो इसका मोशन कुछ ऐसे हुआ, इसका डिस्प्लेसमेंट समय के साथ यहाँ पर ये हमारे पास डिस्प्लेसमेंट सिर्फ इतना सा हो गया, लेकिन इतना सा डिस्प्लेसमेंट हमारा और एक तरीके से आता है ना। अगर मैं टाइम में नेगेटिव आ जाता यहाँ से तो इफेक्टिवली ये हमारे पास एक सिमेट्री है, है ना। मोशन इस पीक पॉइंट के अबाउट सिमेट्रिक होता है। एक्चुअली तो ये यहाँ से मोशन स्टार्ट हुआ है 12 मीटर पर सेकेंड से। आप इसको इस तरीके से फील करो, अगर मैं यहाँ से कोई पत्थर को फेंकता तो कभी ना कभी वो इस तरीके से ऊपर आता और फिर वो नीचे आता। अब यहाँ पे मैं इसकी स्पीड इस तरीके से सेट कर दूँ कि यहाँ तक आते आते इस 65 मीटर की हाइट पे आते आते उसकी स्पीड 12 मीटर पर सेकंड आ जाती है। तो उसका मोशन और अभी जो मोशन हुआ है दोनों के इसमें मोशन एग्जैक्टली सेम होते हो, है ना। लेकिन इसकी इनिशियल कंडीशन यहाँ से स्टार्ट हुई है, उसकी इनिशियल कंडीशन यहाँ से स्टार्ट होती। तो ये इन दोनों के बीच का जो टाइम है वही टाइम है 2.6 सेकेंड। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ है, हमने जब यहाँ से इसको छोड़ा था तो ऊपर की तरफ 12 मीटर पर सेकेंड, हमने इस वक्त टी की वैल्यू 0 सेट कर दी, है ना, यही मेरा मतलब हुआ था। लेकिन अगर मैं पत्थर पहले फेंकता तब वो t is equal to zero पे यहाँ फेंकता, यानी कि t is equal to minus two point six second पे वो पत्थर यहाँ होता, वो भी डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव 65 होता। इसलिए कि नेगेटिव वैल्यू भी हमारे पास आती है और उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, करेक्ट। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इसका अगर मैं ड्रॉ करने जाऊँ तो ये जो ब्लू वाला टाइम है वो आ जाता है 5 सेकेंड, और ये वाला जो टाइम है ये वाली वैल्यू आ जाती है 2.6 सेकेंड। इन दोनों इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके क्या आप बता सकते हो यहाँ से यहाँ तक जाने का टाइम कितना है? तो उसको <laughs> कमेंट करके ज़रूर बताना, वो आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है। अगर मैं इसको ऊपर फेंक के मारता हूँ तो वो होता है vertical projection, और अगर मैं इसको सामने फेंक दूँ तो वो प्रोजेक्टाइल मोशन बाद में होगा, आपको लगेगी मोबाइल से बाहर निकल के ये टकराएगा आपको। क्यों मारूंगा मैं आपको? क्योंकि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो। इस चैनल को नहीं, मेरे Vlogging Channel को, इसको भी कर लेना। Vlogging Channel को सब्सक्राइब करो, देखो वहाँ पे क्या मस्ती चल रही है। साथ में ऐप में मिल जाएंगे आपको कलरफुल Notes की पीडीएफ, तो वहाँ भी आ जाना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।